ओम शान्ती, आज की तारिख है 139022, आज की मुरली का मुख्य सार है, मीठे बच्चे, तुम आपस में भाई भाई हो, तुम्हें रोहानी स्ने से रहना है, सुखदाई बन सब को सुख देना है, गुड ग्राही बनना है, प्रश्न है आज की मुरली से, आपस में रोहानी प्य कैसे रहेगा, वापस में बावा ने पहले ही बताया कि आप सब कौन हो, आपस में भाई भाई हो, तो आपस में रोहानी जो प्यार नहीं रहता, उसका कारण क्या है, सब रहमर बच्चों में, तो बावा कहते हैं कैसे प्यार होगा, उत्तर, देहे अभिमान की कारण, जब एक दो की खामिया देखते हो, एक दो की कमिया देखते हो, तब रोहानी प्यार नहीं रहता, जब आतम अभिमानी बनते हो, जब स्वयम को आत्मा समझते हो, और दूसरे को भी आत्मा देखते हो, तब स्वयम की खामिया निकालने का फुरना रहता है, जब आतम अभिमानी बनते हो तो अपनी कम्या निकालने का फुरू ना लगा रहता है लगन रहती है सतो प्रधान बनने का लक्ष रहता है मीठे सुखदाई बनते तब आपस में बहुत प्यार रहता है बावा की श्रीमत है बच्चे किसी के अब गुड मत देखो गुडबान बनने और बनाने का लक्ष रखो सबसे जास्ती गुड एक शिब बावा में है बावा से गुड गरहर करते रहो और सब बातों को छोड़ दो तो प्यार से रह सकेंगे बावा से गुड गरहर करते रहो और सब बातों को छोड़ दो तो प्यार से रह सकेंगे दाना के लिए मुखिसार है पहला बावा से ऐसा लव रखना है बावा से ऐसा प्यार रखना है जो एक बावा से ही सदा चटके रहे दिन रात बावा की ही महिमा करनी है खुशी में गदगद होना है दिन रात एक शिप बावा की महिमा करनी है खुशी में गदगद रहना है कि हमें बाबा मिला है दूसरा एक बाबा की अब देविचारी याद में रहकर आत्मा को सतो प्रधान बनाना है कभी भी मिया मिठू नहीं बनना है मिया मिठू किसको कहते हैं बाबा? बाबा कहते हैं मिया मिठू तो मैं हूँ मैं तुम्हें मीठा बनाने आया हूँ बावा के समान मीठा बनना है वरदान है आज की मुरली से पवित्रता के फाउंडेशन को मजबूत कर अतिन दिरिये सुख का अनभव करने बाले संपूर और संपन भव ब्रामर जीवन की फाउंडेशन पवित्रता है ये फाउंडेशन मजबूत है तो संपूर सुख शांती की अनभूती होती है यदि अतिन दिरिये सुख बस स्वीट साइलेंस का अनुभव कम है तो जरूर पवित्रता का फाउंडेशन कमज़ोर है यर्दी अतिन्तिय सुख माना आत्मी किस्तिती में नहीं रह पाते तो बाबा कहते हैं वा स्वीट साइलन्स का अनुभव कम है स्वीट साइलन्स माना जब बाबा की याद में रहते हैं तो एक अलग स्वीट साइलन्स का जो अनुभव होता है बावा कहते हैं अगर वो कम है तो जरूर पवित्रता का फाउंडेशन कमजोर है ये ब्रत धारण करना कम बात नहीं बावा पवित्रता की ब्रत को पालन करने वाली आत्माओं को दिल से दुआउं सहित मवारक देते हैं इस ब्रत में संपूर और संपन भव का बरदान प्राप्त करने के लिए ब्यर्थ सोचने, देखने, बोलने और करने में फुल स्टॉप लगाकर परिवर्तन करो स्लोगन है आज की मुली से सदा एक के अंत में खोए हुए रहना यही एकांत बासी बनना है एकांत बासी बनना बाना सदा एक शिव बावा के प्यार में शिव बावा की याद में खोए रहना चलते फिरते करम करते हुए यही एकांत बासी बनना है आज की मुली से स्वमान का अभ्यास करेंगे मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ एक मिनट के लिए में इडिशन करेंगे मैं पवित्रता का फरिष्टा मस्तक में मडी के समान चमकती ही आत्मा को देखता मैं संसार की सबसे अधेक पवित्रात्मा हूँ मन वाणी करम वचन से संपूर पवित्रात्मा हूँ जितना जितना मैं आत्मा पवित्रता की व्रत को धारा करती उतना ही मुझे अपने परंपिता परमात्मा की दुआओं का हाथ और साथ सदा अनुभाब होता अब मैं पवित्रता का फरिष्टा इस देश से निकल थिरे थिरे उपर की और थिरे थिरे उपर की और आसमान से पार चारो और पवित्रता का प्रकाश फैलाते हुए समस्त ग्रहन अक्षत्रों की बीच खड़ा मैं फरिष्टा सभी को पवित्रता से भरपूर करते हुए मैं फरिष्टा पहुँच आते हुँ सुक्ष बतन में बाब दादा के समक्ष मैं फरिष्टा बाबा की रूहाने द्रस्टी से निहाल होता मैं फरिष्टा बाबा ने अपना वर्दानी हस्त मेरे सिर पर रखा वर्दान दिया बच्चे पवित्रवा बाबा के हाथ से अनंत शक्तियों की किरड़े मेरे मस्तक मर जा रहे हैं मैं आत्मा और शक्तिशाली बनते जा रहे हूं बाबा से द्रस्टी लेते हुए मैं फरिष्टा थीरे थीरे नीचे की और बनाव समाजाते हुए इस देह में अम उर्शांते हुए